Welcome to your own channel civil engineering Sharma ji. दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है वो साइट इंजीनियर को लेके है कि जो Building Construction का काम रहता है उसमें जो एग्जीक्यूशन में बोल लो या साइट इंजीनियर का क्या वर्क रहता है, क्या-क्या चीज़ें उसको आनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें वो काम करता है साइट इंजीनियर, तो वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो जो फ्रेशर्स हैं या जो परसुइंग Civil Engineer है वो मस्ट इस वीडियो को देखें, क्योंकि जो मैं आपके आठ से दस मिनट लूँगा उसमें मैं आपको फुली क्लियर करूँगा कि क्या-क्या चीज़ें आप फेस करने वाले हो, क्या-क्या चीज़ें आपको आनी चाहिए और क्या-क्या काम आप वहाँ जाके करोगे। देखो, Building Construction एक फुल पैकेज काम होता है। अगर हम बात करें टनलिंग की या रोड वर्क की, तो उधर एक मेंशेबल वर्क होता है कि आपको यही वर्क रहेगा, ये ये। लेकिन, अ, उसमें क्या रहता है हमारा जो Building Construction में हर पड़ाव पे नया नया काम आ जाता है साइट इंजीनियर को, और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी काफ़ी बड़ी होती है। तो हम स्टार्ट करते हैं बेसिक वर्क से, जो ब्रिक वर्क होता है तो उसमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी होती हैं। देखो, कोई भी मैं ओवरऑल पकड़ के चलता हूँ, मैं ब्रिक वर्क का नहीं अभी अब बताऊँगा आपको, ब्रिक वर्क का मैं लास्ट में मेंशन करता हूँ जो जो काम इधर हैं। तो ओवरऑल उसको क्या आना चाहिए। देखो, जब जैसे ही वो एंटर करेगा as a civil engineer field में फ्रेशर, तो उसको जो ड्राइंग रीडिंग वो मस्ट पता होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी वर्क होगा वो ड्राइंग रिलेटेड होगा। हम बात करें जहाँ स्लैब की, कॉलम की, जहाँ लेआउट की, जहाँ कोई भी वर्क रहेगा वो ड्राइंग का, तो उसको बेसिक ड्राइंग का पता होना ही चाहिए, क्योंकि वो जो गाइड करेगा, जहाँ हम बात करें अब उसकी सुपरवाइज़र की, वो उसके थ्रू ही उनको गाइड करेगा ड्राइंग के, तो ड्राइंग पढ़ना मस्ट उसको आनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं मेज़रमेंट की, जो टेप रीडिंग का, तो क्योंकि काफ़ी इंजीनियर्स को दिक्कत होती है, क्योंकि हम बात करें इंजीनियरिंग के टाइम चार साल में इतना फोकस नहीं किया जाता प्रैक्टिकल नॉलेज पे, तो टेप भी कई इंजीनियर ने तो टेप भी वो फील्ड पे जाके देखते हैं कि जिससे हम मेज़रमेंट करते हैं इसको पढ़ना कैसे है, फुट कितना है, एक मीटर कितना हुआ, अस्सी सेंटीमीटर और आठ सौ एम एम, काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाती है कन्वर्जन में साइड पे जाके। तो ये चीज़ें बेसिक हैं, ये आपको पकड़ लेनी है पहले ही। जो कन्वर्जन्स होती हैं वो काफ़ी दिक्कत देती हैं साइड पे जाके Civil Engineer को। तो ये काम रहता है Building Construction में जो बेसिक काम। फिर हम बढ़ते हैं और क्या काम रहता है, ऑटो लेवल का जो होता है कि आपको एलिवेशंस देनी है कि किस पड़ाव पे हमारा बीम रहेगा, किस पड़ाव पे लिंटल आएगा, लटक बीम मतलब जो टी बीम रहेगा वो कितना कॉलम से कितना हाइट पे, ये जो लेवल का होता है फंडा, ये काफ़ी कंफ्यूजिंग, कंफ्यूज कर सकता है साइट इंजीनियर को। तो आपको ऑटो लेवल जो होता है उसको प्रॉपरली सीख लेना है और ड्राइंग के अकॉर्डिंग देखो, फिर ऑटो लेवल और फिर रिलेट किससे हो रहा है, ड्राइंग से। तो मैंने कहा जो फर्स्ट, फर्स्ट चीज़ ही क्या है, ड्राइंग रीडिंग। Civil Engineer का जो साइट इंजीनियर का काम है एग्जीक्यूशन में, वो ड्राइंग से ही स्टार्ट होता है। तो ड्राइंग हर चीज़ में रिलेट करती है, तो ऑटो लेवल से हम, ड्राइंग से हम लेवल देखेंगे, वो हम मार्किंग करते हैं कॉलम्स पे, बीम पे, या जब आपकी एक्सकवेशन हो रही होगी वहाँ वो काम आएगा ऑटो लेवल वगैरह।
फिर हम बढ़ते हैं जो मटेरियल चेकिंग का काम आता है, तो उसमें हमारा जो ब्रिक, जैसे ब्रिक वर्क का सामने है तो ब्रिक वर्क का कि ब्रिक ए क्लास है, बी क्लास है, सी क्लास, ये आपको आप पता होना चाहिए कैसे हम इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। बाकी जो हमें क्यूरिंग करनी होती है ब्रिक को, जो सोक करके रखना है वाटर में ट्वेंटी फोर आवर के लिए कि वो अब्जॉर्प्शन टेस्ट जो रहता है वो है, उसको जब भी आप यूज़ करोगे उसको प्रॉपर क्योर करके, मतलब उस पर पानी कम से कम बीस मिनट तो उस पर पानी रेगुलरली ब्रिक पे लगा होना चाहिए, फिर आप ब्रिक वो यूज़ करोगे, नहीं तो बाद में जब प्लास्टर करोगे आप ब्रिक पे तो वो पूरा प्लास्टर जो प्लास्टर का पानी होगा वो सोख लेगी ब्रिक, और वो आपके क्रैक्स भी क्रिएट होंगे और वो कमज़ोर भी हो जाएगा आपका जो प्लास्टर होता है। तो ये एक चेकिंग हो गई। फिर जो सीमेंट हम यूज़ कर रहे हैं साइड पे वो प्रॉपर ग्रेड का यूज़ हो रहा है, उसको जो स्टोरेज है उसकी वो प्रॉपर वे से स्टोरेज की है कि नहीं गई है। फिर हम अगर रिवर उसकी एग्रीगेट की बात करें, प्रॉपर जो एग्रीगेट यूज़ किया जा रहा है वो शेप में है कि नहीं, एंगुलर तो नहीं है। जहाँ अगर हम रिवर एग्रीगेट यूज़ कर रहे हैं या जो जो मशीन से बना एग्रीगेट, उसमें भी डिफरेंशिएशन आपको होना चाहिए कि कौन सा हमें यूज़ करना चाहिए। सैंड का मतलब ओवरऑल आपका वर्क आ गया, पूरा क्वालिटी और क्वांटिटी आपको कंट्रोल करनी है साइट की, जो साइट पे फील्ड पे काम चल रहा है उसकी। फिर हम चेकिंग की बात करें तो शटरिंग का मेन चेकिंग का रहता है, उसमें काफ़ी दिक्कत आती है। स्टेयर केस की बात करें तो स्टेयर केस को कैसे चेकिंग करते हैं हम उसकी, तो वो भी आपको आना चाहिए। इन जो मैं आपको टॉपिक बोलते जा रहा हूँ, अगर आपको चाहते हो कि इन पे वीडियोज़ आए आप कमेंट ज़रूर करना, मैं उस पर वीडियो भी लाऊंगा। और ये मतलब आपको ओवरऑल चेकिंग करनी है स्टील की, मटेरियल की, कॉलम की अलाइनमेंट, बीम की अलाइनमेंट, ये सब चीज़ें आपको एग्जीक्यूशन में काम करना ही होता है साइट पे। फिर हम बात करें कि और क्या काम आता है, तो जो टेस्ट होते हैं, हम बात करें अब नीचे से स्टार्ट करते हैं फाउंडेशन से, तो वहाँ आपका सॉइल टेस्ट हो गया, कंपैक्शन टेस्ट जिसे हम बोलते हैं, सैंड रिप्लेसमेंट मेथड से करें या कोर कटर मेथड से, आपको कंक्रीट के टेस्ट, ये जो बेसिक टेस्ट होते हैं, स्लम्प टेस्ट, हमारा क्यूब टेस्टिंग, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ और एग्रीगेट को जो हम साइज़ करते हैं वो, सीव एनालिसिस वगैरह, ये सब टेस्ट आपको मस्ट आने आने चाहिए। जब भी आप फील्ड में काम करवाने जाओगे ये चीज़ें आप ज़रूर वहाँ देखोगे, तो इसके लिए आपको पहले ही प्रिपेयर होना पड़ेगा। और हम बात करें आगे आपको क्या चीज़ें आनी चाहिए, तो ये जो मैं ओवरऑल आपको विज़न करवा दी है कि साइड पे क्या काम होगा, और ये इसको छोड़ के जो एक्स्ट्रा काम जो आपको रहता है वो आपको लेबर संभालने का, लेबर को मैनेजमेंट करने का प्रॉपर होता है। यही यही स्किल, यही टेक्निक आपको छोटे से हाई लेवल तक ले सकती है कि जो काम आप एक घंटे में, आधे घंटे में करवाओगे वो वैसे वे में आपको लेबर लगानी है, वैसे वे में आपको सुपरवाइज़र या फोरमैन होगा उसको गाइड करना है कि आवर आपकी लेबर जो लग रही है प्रॉपर वे से काम कर रही है।
बाकी bar bending schedule, auto CAD, ये बेसिक ये आगे चीज़ें आपको मस्ट आनी आनी चाहिए, क्योंकि फील्ड पे ये दो चीज़ें भी काफ़ी ज़्यादा काम आती है। बाकी क्वांटिटी सर्वे तो पता ही है कि क्या मटेरियल की क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, कितना मटेरियल लगेगा, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। अभी मैं बात करता हूँ जो हमने सामने पीडीएफ खोली है उसकी, तो वो क्या कहती है कि जो आपकी ब्रिक वर्क होनी चाहिए वो प्रॉपर नौ, जो नौ इंच की वॉल है वो प्रॉपर बनाई जा रही है या पाँच इंच की बात। जब पाँच इंच की दीवार बनाते हैं तो हर हमारा क्या होता है, पाँच लेयर के बाद एक रॉड डालनी होती है स्टील की, आठ एम एम की डाल रहे हो भले, वो कि उसकी स्ट्रेंथ बनी रहे। और इसमें वही चीज़ें लिखी है, जब भी आप जो गैप रहेगा उसको प्रॉपरली आपको सीमेंट का जो बेस्ट मिक्सचर होता है वन रेशियो फोर का, वो फिलअप करके करना है, चिपिंग करनी है वो बेस्ट तरीके से करनी है, ब्रिक यूज़ करनी है वो अच्छी क्वालिटी से प्रॉपर वो उसमें क्योर होनी चाहिए। फिर जब स्लैब और बीम कास्टिंग कंक्रीटिंग की बात आती है तो आपको एक मीटर हाइट से ज़्यादा कंक्रीट नहीं फेंकने देना है। तो वही मैंने जैसे कहा आपको चेकिंग की चीज़ें, तो वो Building Construction में यही बेसिक चीज़ें आपको आनी आनी चाहिए। शटरिंग का नॉलेज होना चाहिए, चेकिंग का नॉलेज, ये नॉलेज आप कहाँ से ले सकते हो, आई टी पीज़ होती हैं जो, वो आपको हेल्प करेंगी ये नॉलेज गेन करने में। और इस जो चैनल है हमारा सिविल इंजीनियर शर्मा जी में, इसमें हम डालते भी रहते हैं कि क्या क्या स्किल्स आपके पास होनी चाहिए, इंटरव्यू के क्वेश्चन, और जो इंटरव्यू के क्वेश्चन होते हैं वो रिलेट होते हैं Practicalknowledge से, तो वो क्वेश्चन भी मैं यहाँ डालता हूँ। अप्रॉक्स थाउजेंड इंटरव्यू क्वेश्चन अभी अब तक हम यहाँ डाल चुके हैं चैनल पे, आप जाके विजिट कर सकते हो, देख सकते हो। बाकी फिनिशिंग का काम में आपको कि प्लास्टर को कैसे हम करते हैं कि चारों दीवारें में काट कोने में राइट एंगल में भी रहें और प्लास्टर ज़्यादा नहीं चढ़े एक तरफ, प्रॉपर से प्लास्टर हो जाएगा, वो कैसे करते हैं वो भी आप आपको आना चाहिए। बाकी जब प्लास्टर करोगे शार्प कॉर्नर्स रहने चाहिए, कहाँ ग्रूव डालना है वो पता होना चाहिए। तो बेसिक नॉलेज फिनिशिंग का और एग्जीक्यूशन का वो सब साइट इंजीनियर को पता होना चाहिए, क्योंकि वही ये चीज़ें संभालता है। इस पे और मैं ब्रीफली वीडियो लाऊंगा ज़रूर, अगर आप कमेंट करते हो। और भी इस अभी कल हम एक जॉब अपडेट्स लाने वाले हैं, तो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो, जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपके तरफ ज़रूर पहुंचेगी वो सबसे पहले। Thank you guys.